मैं सबसे पहले प्रेस के साथियों का धन्यवाद देना चाहता हूँ प्रेस के साथी बहुत बहुत धन्यवाद की आप लोग यहाँ पर हैं अभी हम लोग नॉमिनेशन करा के आए हैं समाजारी पार्टी से जिंपल यादर भिहां की प्रजासी उसके लिए फॉम भर करके हम लोग आए हैं यह चुनौम एन्टुरी का उन परसितियों में होने जा रहा है जब नेता जी हमारे बीच में नहीं है नेता जी और इस शेथ की जंता से सीधा सीधा लगाव रहा है नेता जी के अपनी शुरुआत और राजनीत का पूरा का पूरा स्तंगर यहीं मेंपुरी से और मेंपुरी के जंता के साथ और जंता के सहयोग और आशिवास से आगे बढ़े है आज जब नेता जी भीच में नहीं है में मेंपुरी की जंता से यही अप्दिल करना चाहता हूँ कि नेता जी के जो बताई हुए रास्ते पे हम सब चलेंगे नेता जी का दिखाय हुआ रास्ता जो राजनेतिक सम्मान जो समाजिक सम्मान और आर्थिक लड़ाई जो लड़ी है उन सिद्धान्तों को आगे बढ़ाने का समाजवादी पार्टी काम करेगी जिम्पल यहां से प्रत्यासी है और मुझे पूरा भरोस्ता है यहां की जन्ता एक बार फिर और जिस तरीके से हमेशा साथ दिया जन्ता ने नेता जी के नाम पर इस तरीको एतासिक बोटों से जिता करके जन्ता भीजेगी मैं जिम्पल से कहूंगा कि एक बार वो भी कहते हैं अज्जा जी सिपाल सिंग जी नहीं नजर आ रहे हैं को मैं सब्सका घन्यवाद में पुरी आश्राणी में पूरी को पहsoo जान दी सीन्थ एस पूस के साथ रहेगा। को इस बोगा जूने बीजा कर वाआ जब के दुगा सब्सक्ता कर ने तो ऐसा कर द कि 2.0 dirt कि इसलिए मैंने कहा कि चुनाव उन पस्टितियों में हो रहा है जब नेता जी नहीं है नेता जी नहीं इस समाजवादी पार्टी को जहां बनाया अपना खून पसीना लगा करके यहां के कायकरता नेता उन्हें नेता जी का साथ दिया नेता जी ने जो राशा दिखाया राजनीत में और मैंनपुरी के विकास को जो आगे बढ़ाने का काम किया है हम भरोसा दिलाते हैं समाजवादी लोग कि उस भरोसा को टूटने नहीं देंगे और सच्छी सिधान जली यही होगी कि आशिरवाद के रूप में पूरा का पूरा बोट यहां पे समाजवादी पार्टी की 85 जिम्पल याज़ी को मिले मैं इसमें कोई इस बात को नहीं कहूंगा क्योंकि यह इलाइशिंग कमीशन का फैसला होता है और चुनाव तो होना ही था और इन परसितियों में जब हो रहा है तो अभी नेता जी की यादें ताजी हैं जिन लोगों से मैं मिला हूँ वो लोग नजाने कितनी पुरानी बातें जो नेता जी के साथ हुए उनकी चर्चा करते हैं यहां के बुज़र्ग जो नेता जी के साथ संगर्स में रहे राजनीत में आगे बढ़ाने का काम किया वो लोग उनके साथ की कहानी उनके साथ जो बात और उनके साथ जो वक्त गुजरा है उसके वारे में बताते हैं नेता जी की यहां बहुत सारे परिवारें जिनके साथ यादें जुड़ी है इसलिए नेताजी का ये चुनाउं और नेताजी के नाहरे ने पर ये जो चुनाउं होने जा रहा है यहां की जंता जिस तरीके से उन्होंने विकास देखा है नेताजी के माद्दम से एतिहासिक बोटों से जिता करके समाजवादी पार्टि को भढ़ затем नामंकन के लिए जो आलोग साथ के राजनाइन बाथम जी और हमारे साथे वकील साथ बैठे हैं एएच हास्मी इन लोगों के साथ नामंकन हुआ है यही परसाबक हैं हमारे और तेश परताब जी चोथे पर जो हमारा परशा भर जाएगा उसके परसाबक हैं तो आज बहुत साथगी के साथ क्योंकि किसी भी तरीके से कोई संदेश ऐसा न जाए कि समाजवादी पार्टी के लोग किसी खुशी के साथ कर रहे हैं जब नीता जी नहीं है तो हम सब दुखी हैं इसलिए बहुत साथा तरीके से हमने कारिकरताओं से निविदन भी किया अपील भी किया और वो हम लोग पर्चा भरे भी हैं अभी जाने जा रहा हूँ जाओंगा मैं जाओंगा जाओंगा मैं भाजपा के लिए कुछ नहीं कहूंगा मैंने आप से कहा कि आज केवल परस्ताबक और बहुत कम समर्सक के साथ हमने सादा तरीके से नॉमिनेशन किया है पूरा परिवार सब साथ हैं और चुनाव परचार में हम सब मिल करके चुनाव परचार करेंगे कितने मतों से जीत लगती है आपको मेंन पूरेंगा अभी तक कि सबसे एतिहासिक जीत होगी अज़्जी लगातार वीजे पी जो है समाज बादी पाईटिक गड़को काम कर रही है वीजे लगातार मंसन कर रहा हिए पर चाह कीने अपने आफसे वीजे पी ये नेता जी की सीट रही है और जितना विकास आपको मेंज़पुरी में दिखाई दे रहा है जनता जानती है कि नेता जी का ये विकास है और उसी विकास को आगे बढ़ाने के लिए डिम्पल काम करेंगी उस बहस में मत जाएए क्योंकि भारती जनता पार्टी रामपुर में क्या कर रही है पूरा देश जानता है कि इतना अन्याय इतना उस्पिरन इतने जूटे मुकदमे कभी नहीं लगता थे थे और लोग सबाचना भी आपने देखा था आज भी वीडियो हैं सब के पास आप लोग प्रेस के लोगें आपके पास भी वीडियो होंगे कि किस तरीके से प्रसासन के माद्यम से लोगों को बोट नहीं डालने दिया यह रामपुर में जिस गली से लोग बोट डालने जाना चाहते थे लेकिन प्रसासन ने फूरी सकती लगा करके बोट नहीं डालने दिया था सर क्या कारण रहा तो आप कई देख चिनाव को यह पहां पर प्रिचार करने के लिए नहीं गए और यहां आपका घड़ है करम भूमी है नेता जी कि सब कुछ आपका अध्या जी लगातार पूर सांसाथ प्रता ब्यादव का मेंनपुरी से नाम अट गया और डिम्पर जी का नाम आगया इसका क्या रही जाना यह आप मेंनपुरी के पत्तकार हैं इसलिए आप अपना सवाल अपने पास रखिए सांसाथ जी के नाम ना आने से काफी कारकस्ता नाराज मेंजर आ रही है आप मेंनपुरी के हो और बहुत अच्छा अब नहाई आपको जो सवाल पूछे रहाए को ना सेजबटा से पूछने ना चाहिए बगले बैटके प्रसासन का रहा है वो समझ के परे हैं यह यह एकिसी से कुछ निया रहे हैं जन्ता का चुनाव है नीता जी का चुनाव है मेन्पुरी के विकास को आगे बढ़ाने का चुनाव है यह सब जानते हैं साथन पुरा प्रसासन मदद करने जा रहा है समाज आदी पार्टी की इसमें क्या चिपा हुआ है और ये चुनाव नीता जी का चुनाव सवाल प्रसासन का नहीं है सवाल सरकार का नहीं है जनता यह जानती है कि विकास किसने कराया है आप पूरा मेंपुरी घूमाएए जो लोग लड़ना चाहते हैं उनसे बताए वो क्य का विकास किये होंगे मेंपुरी का जन्वरी तो हजार पाइस विद्धान सवाल की चलिए मैं भनेवाद देता हूं आप सब्सक्राइब